हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल टोटल हेल्प पे। दोस्तों आज की वीडियो हम देखेंगे कि हम विंडोज़ 10 की आईएसओ फाइल किस तरीके से डाउनलोड करेंगे, यानी किस तरीके से हम एक पेन ड्राइव को Bootable Pandrive बनाएंगे जिससे कि हम विंडोज़ 10 को अपने पीसी पे इंस्टॉल करेंगे। तो यहाँ पे इंस्टॉलेशन नहीं दिखाऊंगा मैं, यहाँ पे सिर्फ किस तरीके से हम Bootable Pandrive बनाएं वो हम यहाँ पे देखेंगे। तो उसके लिए हमको एक पेन ड्राइव चाहिए होगा, एक पीसी चाहिए होगा और साथ में हमें चाहिए होगा एक वाईफाई कनेक्शन, क्योंकि यहाँ पे फाइल काफ़ी बड़ी होती है, पाँच छः जी बी की यहाँ पे फाइल होगी। पाँच छः जी बी की फाइल होगी तो यहाँ पे पेन ड्राइव मिनिमम आपको आठ जी बी का चाहिए होगा और मैक्सिमम जो भी चले कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होगी। तो सबसे पहले हमने क्या करना होता है कि यहाँ पे गूगल से हमने इसकी आईएसओ फाइल को डाउनलोड करना होता है। तो दोस्तों अगर चैनल में फर्स्ट बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अच्छी लगती है वीडियो को लाइक कर देना, साथ में बेल आइकन को बटन दबा देना, जिससे क्या मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे, क्योंकि मैं टेस्ट से रिलेटेड ऐसी वीडियो अपलोड करते रहता हूं। तो हम करते हैं अब शुरू। तो सबसे पहले हमने क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे देखते हैं क्रोम हमने ओपन कर रखा है और यहाँ पे आपको सर्च मारना है। यहाँ पे ये देख सकते हैं Windows 10 home ISO file download. आपने सिंपली यहाँ पे ये सर्च कर लेना है और आप जैसे ही इसको सर्च करेंगे उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं टच वर्ड, यहाँ पे एक साइट आएगी इस तरीके से, यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है download Windows 10 ISO file direct link, चौंसठ और बत्तीस बिट दोनों के लिए है। तो सिंपली हमने यहाँ पे क्लिक कर लेना है। जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमको नीचे आ जाना है। नीचे जैसे ही आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं विंडोज़ 10 यहाँ पे चौंसठ बिट पे भी है और विंडोज़ 10 है वो हमारा बत्तीस बिट पे भी है। तो हम यहाँ पे चौंसठ बिट वाला डाउनलोड यहाँ पे कर लेंगे सिंपली। तो मैं क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पे देख सकते हैं मेरी ये डाउनलोडिंग आ चुकी है और यहाँ पे ये डाउनलोड होना शुरू हो गया है। तो मैं इसको यहाँ से कर देता हूँ, पाउस कर देता हूँ और उसको मिनिमाइज करके मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, क्योंकि यहाँ पे मैंने पहले से ही विंडो की फाइल यहाँ पर रखी हुई है। देख सकते हैं विंडोज़ 10 आईएसओ फाइल, तो मैंने देख सकते हैं यहाँ पे पहले से ही रखी हुई है। ये यहाँ पे देख सकते हैं साढ़े पाँच जी बी के आसपास की पहले से यहाँ पे रखी हुई है, इसलिए मैं अलग से डाउनलोड नहीं करूँगा, क्योंकि यहाँ पे डाउनलोडिंग में काफ़ी टाइम जाएगा, क्योंकि ये मुझे बता रहा था। यहाँ पे ये देख सकते हैं, फिर से दिखाता हूँ, बीस पच्चीस मिनट यहाँ पे मुझको लगेंगे। तो मैं यहाँ पे से इसको हटा देता हूँ और सिंपली इसको मैं मिनिमाइज करता हूँ। यहाँ पे मेरे पास पहले से आईएसओ फाइल है, वो कहाँ पर है मैं आपको दिखा दूँ। देख सकते हैं बी डिस्क पे मैंने आईएसओ फाइल को रखा हुआ है। अब मैं पेन ड्राइव को यहाँ पर लगा लेता हूँ। पहले मैं इसको बैक करता हूँ यहाँ पे। अब मैं पेन ड्राइव को लगा लेता हूँ।
पेन ड्राइव मैंने लगा दी है, तो देख सकते हैं यहाँ पे ये पेन ड्राइव मेरी आ चुकी है, जो कि सोलह जी बी का पेन ड्राइव है, यहाँ पे चौदह पॉइंट तीन मुझे दिखा रहा है। इसको आप फॉर्मेट भी कर सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं, ऐसा कोई वो नहीं है, लेकिन मैं यहाँ पे इसको फॉर्मेट करूँगा और यहाँ पे देख सकते हैं मेरी कंप्लीट फॉर्मेट हो चुकी है। ये सब करने के बाद आपको क्या करना होगा, आपने फिर से यहाँ पर आना होगा और यहाँ पर आना होगा। उसके बाद सर्च मारेंगे R U F U S, इस तरीके से सर्च मारेंगे और इसको भी हम यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये मेरे पास पहले से ही डाउनलोड है, ये रहा, क्योंकि ये भी हमारे पास डाउनलोड होना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से खुलेगा ये, यही हमारा Bootable Pandrive को बनाता है। तो यहाँ पे देखते हैं लेटेस्ट वाला देखेंगे हम, यहाँ पे बारह का है ये, ये उन्नीस का, उन्नीस उन्नीस उन्नीस, यानी लेटेस्ट वाला सबसे ऊपर वाला है। तो हमने सिंपली इसको यहाँ पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे देखते हैं मेरा ये डाउनलोड हो रहा है। तो यहाँ पे ये कंप्लीट हो चुका है। तो सिंपली क्या करना है, हमने इसको ओपन कर लेना है डबल क्लिक करके। जैसे ही हम ओपन करेंगे डबल क्लिक करके कुछ इस तरीके का यहाँ पे हमको इंटरफेस दिखेगा। जो मेरी पेन ड्राइव है वो देख सकते हैं यहाँ पे वो शो कर रही है। अगर मैं इसको यहाँ से रिमूव कर दूँ तो ये मेरी हट गई है और दोबारा से मैं इसको यहाँ पर लगाता हूँ तो ये मेरी आ जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं ये आ चुकी है। तो यहाँ पे आपको पेन ड्राइव सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे ये सिलेक्ट ही है डिस्क और आईएसओ इमेज, इसको ही यहाँ पे सिलेक्ट रखना है। और यहाँ पे आपने कुछ नहीं करना है। ये जो यहाँ पे की हमारी आईएसओ फाइल है उसको यहाँ पे हमने सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया है, ये इसको हम करेंगे ओपन, तो ये मेरी आ चुकी है। इसको भी यहाँ से फिर से कर देते हैं ओपन। ये तो आईएसओ फाइल भी हमारी सिलेक्ट हो गई है। बाकी आपने कुछ नहीं करना है, यहाँ पे सब ऐसे ही रहने देना है। उसके बाद यहाँ पे हम सिंपली क्या कर देंगे, स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। स्टार्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम ओके दबाएंगे, वार्निंग आएगी, इसको भी हम ओके करेंगे। और हमारी यहाँ पे देख सकते हैं पेन ड्राइव जो है वो हमारी बूटेबल बननी शुरू हो गई। थोड़ा टाइम यहाँ पर लगेगा। तो दोस्तों जब तक ये कंप्लीट होता है आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा अपने सर्किल जो भी ग्रुप है वहाँ को शेयर कर सकते हैं। अगर कोई यहाँ पे किस तरीके से विंडो को इंस्टॉलेशन करते हैं तो उसकी भी मैंने कंप्लीट वीडियो बनाई हुई है, डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे दूंगा। वहाँ पर मैंने विंडोज़ सेवन और विंडोज़ टेन की दोनों की कंप्लीट किस तरीके से आईएसओ फाइल को बनाते हैं और इंस्टॉलेशन करते हैं वो टोटली मैंने दिखाया हुआ है, तो उसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये कंप्लीट हो रहा है। तब तक हम वेट कर लेते हैं, जब ये कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा।
तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मेरी ये रेडी हो चुकी है, यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है मेरा। अब मैं आपको इसको यहाँ पे फाइल में जाके भी मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। तो ये रहा, यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा डिस्क था वो ये रहा। और यहाँ पे देख सकते हैं Bootable Pandrive के जो भी सेटअप हमारे होते हैं आईएसओ फाइल के, वो सब यहाँ पे आ चुके हैं। तो हमारी क्या हो गई, पेन ड्राइव यहाँ पे बूटेबल बन चुकी है। यहाँ पे ये देख सकते हैं विंडोज़ 10 की Bootable Pandrive यहाँ पे बन चुकी है, यहाँ पे ये देख सकते हैं। और जो इसने फाइल का साइज लिया मैं आपको बता दूं, यहाँ पे देख सकते हैं आठ जी बी फ्री स्पेस इसमें अब बच गया है, बाकी इसने ले लिया है। तो यहाँ पे फाइल का साइज जो होता है वो हमारी आठ जी बी मिनिमम यहाँ पे होना ही चाहिए, और उसके बाद ऊपर जितना भी हो आठ जी बी से नीचे ना रखें। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।